अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही रासत खरीदने की क्या है जरूरत जब ओई माट है आपके लिए तयार ओई माट के मोबाईल एप वब एफ साइट से करें खुल कर खरीदारी पाएं होम डिलिवरी संपड़क करें 8340371787, 7325052437 GS News पर चलें प्रशनोतरी प्रतियोगता सीजन तीन क्या? आज का अमतिन सवाल कौन सी राजसरकार प्रदेश में मास पहने की आनिवारे ताटो लेकर विरान सवा में बिल पेस करेगी? A. राजस्थान, B. ग. A. C. हरियाना या D. उत्तर प्रदेश वीडियो को रोकर अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जोड़ते हैं नवगच्या में बोले चिराग पास्वान हमारी सरकार बनी तो राम मंदिर की तर्ज पर बनाएंगे बिहार में सीतामा का भव्य मंदिर वो परपर विधान सबाच्षेतर से लोजपा प्रतियासी सूरेज भगत के समर्थन में प्रचार को नवगच्या पहुँचे पाटी के राष्टियत एक्षिराग पास्वान ने कहा कि बिहार में अगर हमारी सरकार बनी तो अयोध्या में राम मंदिर की तर्ज पर मितला में सीतामा का भी मंदिर बनवाएंगे उन्होंने कहा कि पहले चरन के चुनाओं का जो फीड़ बैक मिल रहा है उससे लग रहा है कि एक तरफा जीत के साथ हमारी सरकार बनी तय है बिहार और बिहारियों को फष्ट बनने का संकल्प हम पूरा करेंगे उन्होंने कहा कि मुख्य मंतरी नितिश कुमार ने बिहार आये प्रधान मं बाहर से लोग यहां आएंगे यहां के लोगों को बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी वहीं मुंगेर में मूर्ति विश्रजन के दौरान लाठी चार्ज और फाइरिंग को लेकर नितिश सरकार पर हमला करते वे उन्होंने कहा कि यह मैसासुरी सरकार है जो मादुर्गा के भक्तों पर गोलियां चलवाती है माता के भक्त ये नहीं भूलेंगे 10 नवंबर को परिनाम सब के सामना होगा चिराग ने अपने दिवंगत पिताराउं विलास बासवन को याद करते वे कहा कि पापा थे तो सवा खत्म होने के बाद फोन कर पूछते थे कि लोगों का क्या हा अचालिया सब को क्या स्वासन दिया आज वे नहीं है लेकिन उनकी सिखाए गई बाते मेरे जहन में अगर अगर काम कर सकता है इसकार कर सकता है इसकार ने क्यों नहीं कर सकता है आगर की आई बिखाए जहां एहां लोगों क्यों एजी स्वासन दिखाए जिखाए अचारी नहीं कराने कर नहीं है अजी सवाद कशान था कर दोक हमारे प्रदेश बादीश बेहला है म们रे तोठा मिर्वे ने वापसाने क्ले उतका मत्री ने लावे से साथ मअना कर दिया कैसे से को तोल निक ही आता गर कर हम लों के साथी है प northwest klulli bambai bharaj zaoguza से चनने क्ले मज्मूर हुए उतको भी हाझ की सिना में लेने से मना कर दिया यहां कर रहे हैं सब्सक्राइब जब रुख्य मंद्री हाथ और हाथ धर्टर पेढ़े हुआ। बते हैं इतना विकास किये हैं कि गाओं में बिहार के किसी भी गाओं में जाकर देख लिए हार गाओं में रली-गली अंगे तो भंगे ना ले इन रली-गली स्री जान स्री जाए कैसे यहां पर सेक्टरियां खुले इस सोच के साथ बिहार फर्स बिहार फर्स आता है साथियों आज अब इतनी भारी संक्या में यहां पर माताय मौजूद है मैं बताना चाहता हूँ कि दो जिन पहले मैं सीता मड़ी गया था माता सीता के दर्शन करने मैं अपनी माँ से बहात चाहता हूँ मैं अपनी माँ का बहुत सम्मान करता हूँ और मैं मानता हूँ कि माता सीता मात्रतु का स्वरूद है माता सीता नारी स्वाबिमान का स्वरूद है और माता सीता भगवान राम बिनादूरी है और भग्वान राम माता सीता बिनाद हो रहे हैं इसारियों मैं चाहता हूँ कि जिस तरीके से आयोध्या में भवेराम मंदिर का नर्मान हो रहा है कि अगर उनको विक्सित कर दिया जाए तो बिहार में राजस हो कितना बढ़ेगा जितने परेड़ एकसल है अगर उसमें लोगों निगेश करनी आ जाए तो स्थान ये लोगों को रोजगार मिलेगा यही बर होटल खुरेगा रिजोट आएगा यही बर ही बिहार का युवा कम नवगचिया मद्दाताओं को जागरूग करने के लिए राजपा का निकलेगा रहला गोपालपूर विधान सवाथ शेत में मद्दाताओं को जागरूग करने हेतू राजपा प्रतियासी संजीब कुमार सिंग उर्प जाबोदा द्वारा सनीवार सुबह साथ बज़े से आपन सभास से आप पहली बार चुनावी मैदान में हैं और लगातार जनसंपर्क में थे अब आपको कैसा लग रहा है और कैसी इस्तिती लग रही आपको इस्तिती तो देखने लाइक है समझने लाइक है हर तरफ सिर्फ और सिर्फ बदलाव लोग चाह रहे हैं लेकिन लोग अभी खुल कर या बोलना नहीं चाह रहे हैं क्या बदलाव चाह रहे हैं बदलाव की इस्तिती में हर एक जनता अपने मूड को बना चुकी है कि मुझे बदलाव चाहिए लेकिन कुछ लोग हवा हवाई बदलाव चाह रहे हैं हवाई जहाज दिखा के भीर जूटा के वो बदलाव दिखा रहे हैं लेकिन मैंने सरजमी पे जाके काम करके दिखा देखा है हरे घर घर जाकर मैंने पैर चुकर आसिरबाद लिया है और मुझे जो ज मुद्धे लेकर आएं आपका भी उन मुद्धों के बारे में बताएं जो अप तो बहुत हैं लेकिन मेरे मेरे तीन मुद्धे जो हैं बहुत आहम है जैसे रिंग बांद और शुलॉस गेट जो गपालपूर से लेकर इंटेंगा घाट से लेकर जहानवी चोग तक का मुद्दा पूरा मैं अपने इसको जो होसो हवास में कह रहा हूं कि मैं जिस मुद्दे को लेकर चुनाओ लड़ा हूं उसमें ये तीन मुद्दे हैं स्लूइस गेट और बांध पहला काम दूसरा काम जितने भी बिस लेकिन मेरी लड़ाई जारी रहेगी एक और मुद्दा है जो कि नगोचिया को पुर्ण जीला बनाने के लिए आज तक हर सरकार ने इस पर चलने का काम किया है चाहे हुआ राजद राज हो या नितिश कुमार की सरकार हो सभी लोगों ने नब्बे के दसक से आज तक मुद्दे को लेकर कभी पारलियामेंट में संसत भवन में कोई बात उठाई हो सिर्फ जनता को गुमराह किया गया है नगोचिया को पुर्ण जिला बनाया जाएगा अरे भाई कब बनाया जाएगा नब्बे से तो हम लोग भी देखते देखते अब जवानी पार कर चुके गुपालपूर प्रखण में छियासट हजार एक्सव बैयालीस मतदाता करेंगे प्रतियासियों के भाग य का फैसला करेंगे मिली जानकारी कनुसार पूरूस मतदाता 35,028 महिला मतदाता 31,109 वा थड़ जंडर के 5 मतदाता 101 मतदाउन केंद्रों पर मतदाउन करेंगे लाल जी मतदे विद्याले मकनपूर इस्तित मतदाउन केंद्र संख्यां 171 वा 172 को सखी मतदाउन केंद्र बनाया गया है इन दोनों मतदाउन केंद्रों पर पिठासीन पतादिकारी से लेकर सभी कर्मी महिलाएं ही होंगी सखी मतदान केंद्र की सभी प्रतिन्युक्त महला अधिकारी वा कर्मियों के अस्वासन की ववस्था धरारा इस्तित कस्तूर वा गांधी आवासिय विद्याले की गई है उक्ते जानकारी ए आरो सह बिडियो प्रियंकारी सियम नितिशकुमार की चुनावी सभा आज 28 अस्तानों पर डंडादिकारी प्रतिन्युक्त नवगच्या के साहो परवत्ता उच विद्याले के मैदान में सनिवार को मुख्यमंत्री नितिशकुमार चुनावी सभा को संबोधित करेंगे सियम के चुनावी कारी क्रम को लेकर नवगच्यान मंडल प्रसासनस्तर से सभी तयारी पूरी कर ली गई है सुरक्षा व्यस्ता को लेकर 28 अस्तानों पर डंडादिकारी के साथ पुलिस पदादिकारी की प्रतिन्युक्ती की गई है इसके साथी चार वरी अदंडा दिकारी एवं पुलिस पदा दिकारी के प्रतिनुक्ति की गई नराइनपूर उपू मुख्यमंतरी सुसील मोदी आज नगरपारा में नराइनपूर प्रकंड के रामनाथ बाबा स्टेडियम नगरपारा में असनिवार को सुवे के उपू मुख्य मंतरी सुसील मोदी भीपूर विधान सभा के भाजपा प्रतियासी इंजिनियर सेलेंद के बक्ष में चुनावी जन सभा को समधित करेंगे उक्त जानकारी मंडल अदेक्ष पवन यादव ने दिया है एकसो तिरपन गोपालपूर विधान सभा लोजपा के प्रतियासी सुरेश भगत का जन संपर्ख है जारी एक सोतिरपन गोपालपूर विदान सवाज छेत्र के कई गाउव पंचायत में लोजपा के प्रतियासी सूरेश भगत का जनसंपर्ग जारी है मौके पर प्रतियासी ने कहा क्यों उन्हें हर प्रखंड हर पंचायत के लोगों से प्यार मिल रहा है वे भारी मतों से चुनाओं में जीत दर्ज करेंगे वही मौके पर सैंकडो पाटी के कारेकरताव समर्थक मौजूद थे करपिया ध्यान दें कि अब खबर एक मिनट के बिग्यापन के बाद प्रारंब होगा खाने में चाहिए टेस्ट तो सुन्दरम है बेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुन्दरम का खाना फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 8969-339666 हमारा पता है मा गायतरी प्लाइ फर्स्ट फ्लोर ओटू स्टेंड नवगच्छिया एनेज 31 सभी तरह के फास्ट फूड जैसे रॉल, चौमी, मोमोज, विर्यानी, नूडल्स सभी तरह के चाइनीज फूड के लिए ज़रूर बढ़ारे सुन्दरम फास्ट फूड राजेंडर कुलोनी मोर इस्टेशन के सामने नवगच्छिया अब आपके सहर नवगच्छिया में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथो हाथ पाए फ्लैक्स प्रिंट, लाइट बोर्ड, रेडियम बोर्ड, नैम प्लेट, नंबर प्लेट, ग्रेनाइट मार्वल पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्ट करें विनायकाच, गौशाला रोड, पुरानी गैस ओफिस के सामने नवगच्छिया, मोबाईल, बहत्तर पंचानबे, आट सो दी, साथ सो तेहत्तर, तेरावबे, जीरो, तेतालीस, सर सट एक सो सत्तर आसुतोस अत्याकांड भीपूर थाने में प्रतिन्युकत एक जमादार और दो होमगाड गिरप्तार नवगच्छिया के भीपूर पूलिस द्वारा पिटाई के बाद मारे गए मढवा निवासी सौप्टेवर इंजिनियर आसुतोस पाठक के अत्याकांड मामले में नवगच्छिया पूलिस जिला के एसपी के निर्देश पर तीन पूलिस कर्मी एक जमादार एसाई और दो होमगाड के जवानों की गिरप्तारी की गई है गिरप्तार एसाई दिवाना प्रसाद हैं तो गिरप्तार हुए दो होमगाड के जवानों में राजू पासवान और मनो चोदरी है एसाई दिवाना प्रशाद भीपूर थाने में प्रतिनी उक्ते तो दोनों ह पुलिस के पास परियाप्त साक्ष भी है जानकारी देवे नौगचिया के स्ड़ीप कुमार ने कहा कि तीनों पुलिस कर्मियों को गुप्त सुचना के अधार पर गठीत टीम द्वारा गिरपतार किया गया है स्ड़ीपियों ने कहा कि पुरुप्ताना द्यक्ष रंजीत कुमार और उसके नीजी चालक की गिरपतारी के लिए भी पुलिस सखन छापे मारी कर रही है जल्दी दोनों को गिरपतार कर लिया जाएगा इधर गिरपतार हुए तीनों पुलिस कर्मियों को नियाए खिरासत मे भेजने की प्रक्रिया सुरू कर दी गई है नवगचिया जमिन विवाद में छोटे भाई ने बड़े भाई के पूरे परिवार पर चलाई तावर तोड़ गोली बड़े भाई की मौत भावी और भतीजी घायल नवगचिया के समयल पूत अनचित के केलावाडी गाउं में जमिन विवाद में छोटे भाई ने केट पर काम कर रहे बड़े भाई और उसके पूरे परिवार पर तावर तोड़ फारिंग की है गटना में केलावाडी निवासी उपेंद्र मंदल 50 वरसिया की मौत मौके पर ही हो गई जबकि उपेंद्र मंदल की पतनी सुबोला देव 45 वरसिया को पीट में गोली लगी है मिरतक की पुत्री 16 वरसिया रेस्मी कुमारी भी गायल है दोनों का इलाज रागलपूर के जबाहाल लाल नहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल में चल रहा है गटना की सूचना मिलते ही मौके पर इसमाइलपूर पूलिस पहुचकर मामली की चानबीन की है और सब को कभजे मिलेकर पोस्ट माटम के लिए नौगच्यान मंडली अस्पताल वेज दिया गया मिरतक के सर्प में दो गोली लगी है ग्रामिनों ने बताया कि उपेंद्र मंडल अपने खेत में भैंसर आ रहे थे और उनकी पत्री और बेटी घास का ट्र में उपेंद्र मंडल का भाई कोदल मंडल उर्फ असूक मंडल हत्यार के साथ कुछ लोगों के साथ आया और उपेंद्र मंडल को गाली गलोज करते वे तावरतोर फाइरिंग सुरू कर दिया वहीं पूछे जाने पर थाना द्यक्ष मनी पासवान ने बताया कि जमीन विव पूरा परिवारे भाई गहां रहा था जमीन जगाता उसी का लप्राम अच्छा तो पूरा परिवारे था यह वहां पर क्या पूरा परिवारे भाईश्च रहा था वह घांस गर रहा था गहर के पास ही खेत है अच्छा तो बचाने के लिए गया तो उसको भी गोली मारा उसको भी कपार भी बच्या को फूर दिया अच्छा तो इसका सगा भाई है ने दोनों का पिता एक ही है और यह जो है यानि कितने बज़े की घटना है लंसम रखे चार बज़े चार बज़े साम की घटना है तो और भी था कोई अब आपके सहर नवगच्या में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथ हो हाथ पाए फ्लैक्स प्रिंट लाइट बोर्ड रेडियम बोर्ड नैम प्लेट नमबर प्लेट ग्रेनाइट मारवल पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्ट करें विनायक आट गौशाला रोड पुरानी गैस ओफिस के सामने नवगच्या मोबाईल बहत्तर पंचानवी आट सोती साथ सोती हैत्तर तेरावी जीरो तेतालीस सरसट एक सोती बस एक फोन घुमाओ घर पर समान पाओ अब बजार जाकर ही रासन खरिदने की क्या है जरुदत जब ओए मार्ट है आपके खाने में चाहिए टेस्ट तो सुंदरम है बेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 8969339666 हमारा पता है मा गायतरी प्लाइ फर्स्ट फ्लोर ओटू स्टेंड नवगच्या एनेच 31 सभी तरह के फास्ट पूड जै किसन के सामने नवगच्या